हेलो गाइज आज हम गूमने के लिए आये हुए हैं पहाडियों पे यह जंगल है इसको बोलते हैं देवदार के पेने इसकी लकड़ी बहुत कीमती होती है पूरे सड जंगल है हम टोटल पूरे बोलें तो पूरा पीक पूरी चोटी पे होए हुए है पहाड़ी पे और इस सेड में कुछ गर दिखाई दे रहे हैं आपको यहां पर गर्मियों के मौसम में लोग आकर रहते हैं पर यहां पर कुछ से आपको अजीब से अजीब से गर देखेंगे क्योंके वो लोग सिर्फन मिट्टी के गर बने हुए हैं वो देखो और इस सेड में भी है वहां पर एक मजार भी है जो पीर बाबा के नाम से जाना जाते हैं यहां पर और यहां पर इस जगा को ढोग कहा जाता है और यहां पर कुछ ही गर हैं कुछ आगे गर हैं फिर हम आपको आगी वीडियो में दिखाएंगे और आगे जाएंगे तो अभी हम गरों की तरफ जा रहे हैं कुछ शायद नया देखने को मिले और यह एक जंगली फुरूट होता है पर अभी इनके साथ लगा नहीं है या खत्म हो गया है यह फुरूट है बोलते हैं कि इसको खाने से खुन बढ़ता है इसके फुरूट खाने को अभी हम नीचे को जा रहे है हम बाइक्स लेका हुए हैं यहां पर यह मेरे कजन है कुछ और अभी हम आपको कुछ दिखाएंगे कुछ ऐसी चीज दिखाएंगे जो आपने कभी शायद ना देखा होगा यहां पर इस सेड में यहां पर पानी निकल रहा है जमीन से पान निकल रहा है हम इसके पास चलते हैं और टेस्ट करते हैं इसका टेस्ट कैसा है और इसका अभी कैसा लग रहा है यह पानी है शायद इदर से निकल रहा है यहां से भी न यहां से निकल रहा है यहां पर पाइप लगा कर लोग उने रखा है यह पानी है और बहुत थंडा है यहां पर लगता है फ्रिज की जुरूर तो नहीं पढ़ती होगी और शाम को आराम से थंड भी होती होगी यहां पर यहां पर यहां पर बहुत ज़्यादा पढ़ती है इसलिए यहां पर ऊपर टीन लगाया हुआ है इनुने और कुस गर तो आपको ऐसे ही दिखेंगे जैसे बिल्कुए प्लैन उपर मिटी डली हुए नीचे लकडी लगा के और हम इन गरों की तरफ जा रहे हैं अभ उनकी तरफ जा रहे हैं यहां पर कुस गर देखो यहां पर बिल्कुल मिटी से बने हुए है और शायद इस गर में आप कभी रहे होंगे यहां के कुस लोग अलेकुम आप आधि टाक कुदर गए अब यहां मिन किस गर में जा रहे हैं देखते अंदर किया है और यह गर के मालक हैं अब ज़र गया आप इस गर में पहुंच गया हैं हम इस गर में पहुंच गया है आदा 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 आप इनको दही मिला है पिने के लिए देशी दही हाँ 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 हाँ